नमस्कार मैं हूँ विजय विद्रोही तो देश भर में मोधी सरकार किसानों के संबंध में तीन ने कानून बना कर लाई है जिसका विरोध हो रहा है आंदोलन हो रहा है कुछ लोग जम कर विरोध कर रहे हैं कुछ लोग जम कर इसकी तारीफ कर रहे हैं मेरा खुद का टेक ये है कि ये तीनों कानून किसानों के हक में हैं किसानों का इससे अच्छा खासा भला होने वाला है हाँ थोड़ी बहुत खामिया हैं जो अगर दूर हो जाएं तो किसानों का वास्तों में और ज्यादा भला होगा उस चीजे मोदी जी ने मानी हैं उस चीजे मोदी जी मानने से थोड़ा डर गए हैं थोड़ा पीछे अड़िये हैं आई ये इसकी विवेशना करते हैं कि दोस्तों आपने टीवी चैलनों में कहीं बार देखा होगा इस तरह के शॉट्स देखे होंगे कि सड़क पर लोग टमाटर हैं किसान कहीं प्याज फैंका जा रहा है प्याज का दाम कहीं पचास पैसे एक रुपे दो रुपे किलो हो गया है कहीं से खबरे टेल्वीजन च प्याइकरें को मचबूर है लेकिन ये खबर देखकर ये टीवी चैनल पर ये द्रिश्टे देखकर आप जब बाजार में जाते हैं अपने ठेले वाला जो आपकी गली में आता है उससे प्याज का दाम पूछते हैं तो कहता है बच्चिस रुपे तीस रुपे आप टमाट टमाटर के दाम 50 रुपे, 60 रुपे, 70 रुपे किलो, 100 रुपे किलो हो गए हैं प्याज के दाम 100 रुपे किलो हो गए हैं आप बाजार में जाते हैं तो बाजार वाला जो कहता है कि सब देखिए आप लोग खुद टीवी चैनल वाले यही चला रहे हैं अखबारों में यही किसान के पल्ले कुछ नहीं पढ़ता और जब टमाटर के दाम 50 पैसे होते हैं तब भी कंजूमर यानि आप के पल्ले कुछ नहीं पढ़ता समझ गया तो यह बीच का सारा कुछ कौन खा जाता है यह बिचोलिये है यह आड़तिये हैं यह मिडल मैन है यह सब खा जाते और आपको जानकर हैरानी होगी कि विक्सित देशों में जो खेती के अंदर खेत में जो उपच पैदा होती है जो आपके घर तक कहुँचती है उसमें प्रॉफिट का मार्जन 10% से ज्यादा नहीं रहता बहुत से देश हैं जहां 20% 25% रहता है लेकिन हिंदुस्तान में यह प्रॉफिट का मार्जन 50% से लेकर 95% तक है अब बड़ा सवाल यह है कि क्या यह जो तीन कानून मोदी सरकार लेके आई है इससे यह गैप इतना बड़ा गैप कम हो जाएगा क्या बिचोलिये खत्म हो जाएंगे क्या आड़तियों की चल्ली बंद हो जाएगी क्या किसानों और आप जो कंज्यूमर है उसके बीच में एक दोस्ताना संबन स्थापित हो जाएगा दोनों की जेब में पैसा जाएगा पहली बात करते हैं APMC Act की अग्रिकल्चर प्रेड्यूस मार्केटिंग कमेटी एक्ट की 1965 के आसपास यह एक्ट बना था तब यह थे कि देश भर में मंडिया बनाई जाएं ताकि किसानों को अपना समान बेचने में आसानी हो सके देश में करीब 22,000 मंडिया हैं केरल में मंडी नहीं है विहार में मंडी नहीं है यहां इसने जुड़ा हुआ यह है कि इन मंडियों में ही MSP यानि न्यूंतम समर्थन मूले पर सरकार गयों धान, दालें और दूसरी चीजें 22 या 23 तरह की चीजें खरीदती है अब पंजाब और हर्याना के किसानों का 100% धान सरकार खरीद लेती है सरकारी खरीद हो जाती है और ऐसे बे इन किसानों को डर है कि APMC अब खत्म हो जाएगा किसान APMC के बाहर भी समान बेश सकेंगे तो फिर MSP खत्म हो जाएगा लेकिन यह बिल्कुल बकवास की बात है इस देश में जैसे आरक्षन खत्म नहीं हो सकता गौर कीजेगा इस देश में जैसे आरक्षन खत्म नहीं हो सकता चाहे कोई सी भी सरकार आजाए उसी तरह इस देश में MSP खत्म नहीं हो सकता चाहे कोई सी भी सरकार आ जाए ये बात समझ लेनी चाहिए अब उल्टा अब होगा ये कि मंडी के अंदर से जब किसानों से सामान दूसरे लोग खरीदते थे तो 6% उनको टेक्स लेना पड़ता था मंडी का टेक्स करीब 5% था यानि 8.5% टेक्स लेना पड़ता था अब ठेक्स कम हो जाएगा पहले ये FCI ही खरीदती थी FCI अपने गोदामों में ले गए जाती थी वे गोदामों से ये दूसरी जगा जाता था अब ये चेंज जो बड़ी बनती थी अब ये चेंज थोड़ी छोटी हो जाएगी कि किसान से आ लीजे मैं एक फ्लोर मिल मालिक हू आटा मिल का मालिक हूं मैं सीधा किसान से खरीदूंगा 8.5% टेक्स भी बचाऊंगा किसान से सीधा माल अपने आटा मिल में लेके आऊंगा वहां आटा बनाऊंगा और आटा बेचूंगा और उसमें हो सकता है कि मेरा दिल थोड़ा पसीद जाए कि मुझे 8.5% का मुनाफ़ या बचत हो रही है तो मैं थोड़ा आटे के दाब कम करतूं यह हो सकता है तूसरी बात यह है MSP को लेकर कि MSP सरकार को खरीदनी ही खरीदनी है इस देश में 24 करोट टन अनाज हर साल पैदा होता है जिसमें घ्यों है मक्का है चावल है जिसे आप धान भी कहते हैं इसके अल अना पड़ता है क्योंकि 80 करोड लोगों को 5 किलो अनाज हर साल हर महीने सरकार मुफ्त में देती है या 1 रुपे किलो चावल और 2 रुपे किलो चावल के हिसाब से देती है तो यह उनके लिए रखना ही रखना है उसमें करीब 2 करोट टंग खर्च होता है पिर आंगनवारी केंद्रों में सरकार कोशाहार योजना के तहट किसान अनाज भेशती है इसके अलावा मिट्डे मील स्कीम जिसमें करीब 11 लाग स्कूलों में 12 करोड बच्चे हैं उनको यह हर महीने के हिसाब से महीने का जो कोटा है गयों का चावल का वो दिया जाता है अंत्योदे योजन के तहट लोग आते हैं उनको दिया जाता है फिर एमर्जेंसी केसिस के लिए सरकार एक अपना बफर स्टॉक बनाकर रखती है इसलिए किसान भाईयो सबसे बड़ी बात है कि MSP पर सरकार को किसानों से यहूं चावल दाल विगारा खरीदनी ही पड़ेगी इससे सरकार बच भी नहीं सकती एक चीज दूसरी अब APMC की जब मंडियां मनी होई थी तो उसमें 40-50 वैपारी होते हैं जिनके पास लाइसन्स होता है अब किसान अपने इलाके की मंडी में ही जा सकता था किसी दूसरे मंडी में नहीं जा सकता था तो किसान जो हो कि इस फसल पर कार्टेल कर लेते थे वैपारी मिलकर कि हाँ भैई गोवी का दाम किसान भीचे ना भीचे हम तो दस रुपे किलो से ज्यादा खरीदेंगे नहीं तो और किसान की मजबूरी थी, अब किसान घर से निकलेगा तो वो अपने राज्ये की अपने प्रदेश की मंडी भी देख सकता है, अपने दिस्टिक्ट की मंडी भी देख सकता है, और बगल के राज्ये की मंडी भी देख सकता है, मैं इसलिए कहा रहा हूँ कि कुछ राज्ये, कुछ किसान जैसे बॉर्डर एरिया में रहते हैं जैसे माल लीजे मध्यपदेश के नीमच में किसान रहते हैं नीमच से 18-25 किलो मीटर दूट से राजिस्तान का बॉर्डर शुरू हो जाता है नीमच में माल लीजे ओरत का दाम उसको 4000 रुपे किलो मिल रहा है और उससे लगी राजिस्तान की मंडी में उसको 5000 किलो मिल रहा है तो क्यों नहीं वो 5000 किलो में जाएगा दूसरा वैपारी भी डरेगा वो भी मर्मानी कीमत नहीं लगाएगा कम कीमत नहीं लगाएगा क्योंकि इसको मालूम है कि किसान की अम मजबूरी नहीं रही कि उसके पास आने की उसके पास options कुले हैं वो दूसरी जगा भी जा सकता है दो चीजी जो किसानों के हक में जाती है इसी तरह आवश्यक वस्तो अधिनी अम 1955 का है जिसमें वेपारियों पर स्टॉक सीमा लगाई गई थी इसमें इस्पेक्टर राज बहुत चलता था आप सौ स्टॉक की सीमा लगा था सबसे बड़ी बात है घटी रहती थी पढ़ती रहती थी किसान इसी को लेकर परेशान रहता था अब भी सरकार में कहा है कि अमरिजन्सी केसिस होंगे अकाल के सिती होगी सूखे की सिती होगी युद की सिती होगी तो फिर एसेंशियल सर्विस एक को घाटा नहीं होने वाला है यह बात है लेकिन होना यह चाहिए था कि इससे पहले सरकार जो कोल्ड स्टॉरेज है उनकी संख्या बढ़ाती सरकारी कोल्ड स्टॉरेज की संख्या बढ़ती ताकि किसान जो छोटा किसान है गरीब किसान है वो भी सस्टे में वैपारियों को ताम किसान अपनी फसल बेचने की जगह एमर्जनसी केसिस के लिए कि कल को अनाज महंगा हो जाएगा तो वो महंगा बेचेगा जैसा तूसरे वियापारी करेंगे तो वो कोल्ड स्टूरेज में रख सकता यह सरकार ने ववस्ता नहीं थी तीसरी बात कॉंट्रेक्ट फार्मिंग की है कि दो लोगों के बीच में कॉंट्रेक्ट फार्मिंग किसानों और कंपनी के बीच में हो जाएगी तो उसमें यह ववस्ता भी किसानों को थोड़े लाब दायक होगी कि उसे मालूम होगा कि उसको कितना टमाटर उगाना है किस त सरकार लगा दो यह कमी Er यह है चैसर इसे सरकार को दूर करना जरूरी था Instagram बीच में शत्रहें बार रोब लगाई गई है यहां ऊपर नीचे किया गया है राप किया गया है तो आपको हरानी अफने ड्लोक बंगलादेश ट्रॉक Z प्याज पॉर्डर पर रोग दिया गया वापस आगे रहे हुआ जहाज समुंदर में चल दिये लेकिन बीच से वापस बुला लिए गये तो इससे भारत की अंतराश्टी मार्केट में इमेज भी खराब होती है तो यह निर्यात वाली जो बात है यह भी सरकार को इसमें शामि पर नीचे होने वाले हैं मंडियों में दाम कितने उपर नीचे होने वाले हैं इसका कुछ न कुछ अंदाजा हो सकता था अब आंत में जाते-जाते छोटी सी राजनीती की बात है बीजेपी वाले कह रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार्म भी A.P.M.C. Act खत्म करना चाहती थी कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र में भी शामिल किया था बिल्कुल सही किया था लेकिन कॉंग्रेस ने अपने घोशना पत्र में ये भी कहा था कि निर्याद पर भी कभी इस तरह की रोप नहीं लगाई जाएगी जो बीजेपी अब निर्याद पर रूप लगा रही है दूसरी बात अगर हम बीजेपी की करें तो 2001 में अमरिश सर के अंदर बीजेपी ने सम्मेलन किया था अकाली दल उनके साथ थी और तब APMC और Essential Service Act को लेकर सरकार ने बड़े-बड़े वादे किये थे बीजेपी की सरकार ने एक कमेटी बनाई थी और कमेटी की अधिक्स्ता कौन कर रहा है कमेटी की अधिक्स्ता कर रहे थे मालिनिये नरेंद्र मुदी जी 2001 से 2004 तक बीजेपी की सरकार रही 2014 से 2020 तक उनकी सरकार और 2020 में आतर अब जाकर वो ये फैसला करते हैं जिसमें भी कुछ खामिया वो छोड़ देते हैं तो आप समझ सकते हैं कि किसानों को लेकर राजनीती किस तरह हो रही है